मुझे पता नहीं है फिल्म कैसी है, मैंने कल ही कहीं किसी टीवी पे सुना कि ऐसी कोई 370 पे फिल्म आ रही है।
आजकल प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमंत्री ना रहकर सब कुछ बन गए हैं। वो चौकीदार भी हैं, छप्पन इंच का सीना भी है, उन्होंने 35 सालों तक भीख मांगकर खाना भी खाया है और अब वो फिल्म प्रमोटर भी बन गए हैं। वो अपने भाषणों में देश के मुद्दों को उठाने की जगह फिल्मों का प्रचार कर रहे हैं, क्योंकि कुछ विकास किया हो तभी तो उनका बखान अपने भाषणों में करें मोदी जी। जब काम ही नहीं किया तो अब विपक्ष पर हमला बोलने के अलावा उनके पास कोई दूसरा मुद्दा नहीं था, तो इसी वजह से वो आजकल फिल्मों का प्रमोशन करने लगे हैं। दरअसल छप्पन इंच का सीना रखने वाले हमारे प्रधानमंत्री चाहे भारत की सरहदों में घुसते चीन को लाल आंख ना दिखा पा रहे हों, लेकिन वो लोगों को फिल्म देखने का जरूर बता रहे हैं, ताकि फिर एक बार the Kerala story propaganda film की तरह कोई दूसरी फिल्म लोग देख सके। असल में प्रधानमंत्री मोदी ने जम्मू कश्मीर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए फिर एक बार the Kerala story propaganda film के बाद किसी फिल्म का जिक्र किया है। उन्होंने भाषण देते हुए कहा कि प्रदेश के विकास में सबसे बड़ी दीवार Article 370 की थी। इस दीवार को भाजपा की सरकार ने हटा दिया है। मैंने सुना है शायद इसी हफ्ते Article 370 को लेकर फिल्म भी आ रही है। मुझे लगता है कि पूरे देश में आपका जय जयकार होने वाला है। फिल्म कैसी है पता नहीं, मैंने सुना सिर्फ इसके बारे में। अच्छा है, लोगों को सही जानकारी मिलने में काम आएगी। साथियों, 370 की ताकत देखिए। 370 जाने के बाद आज मैंने हिम्मत के साथ देशवासियों को कहा है कि अगले चुनाव में भाजपा को 370 दीजिए और एनडीए को 400 पार कर दीजिए। दोस्तों, जिस तरह का भाषण मोदी जी ने दिया है उससे तो साफ है कि ये बेरोजगारी, भुखमरी पर नहीं बोल सकते हैं। इसी वजह से आप फिल्मों की बात कर रहे हैं। 370 हटा दी, इसलिए भाजपा को 370 सीट दे दीजिए। मोदी जी यहीं पर नहीं रुके, उन्होंने परिवारवाद पर भी बोलते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर दशकों से परिवारवाद की राजनीति का शिकार रहा है। परिवारवाद करने वालों ने बस अपना फायदा देखा और किसी का भी नहीं देखा। इससे सबसे ज्यादा नुकसान हमारे युवाओं को हो रहा है। वैसे दोस्तों, प्रधानमंत्री जी ने परिवारवाद की बात संसद में भी की थी। फिर शायद कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने परिवारवाद पर प्रधानमंत्री मोदी को संसद के अंदर ऐसा जवाब दे दिया था कि उनकी जबान मोदी जी की पांच सेकंड के लिए लड़खड़ा गई थी। मोदी जी बोल रहे थे कि जहां एक परिवार को पार्टियां लिखी जाती हैं वो लोकतंत्र में ठीक नहीं है, लेकिन गौरव गोगोई ने जय शाह, राजनाथ सिंह, चिराग पासवान और उनके सहयोगी गठबंधन अकाली दल, एलजेपी का नाम लेने के बाद वो फौरन जो मोदी जी थे अपनी बातों से पलट गए, क्योंकि जो गोगोई थे उन्होंने इन सब का नाम ले दिया था। फिर मोदी जी बोलने लगे कि एक परिवार के दस लोग राजनीति में आए, कुछ बुरा नहीं है, हम भी चाहते हैं इसकी चर्चा करें, हम तो चाहते हैं नौजवान लोग साथ में आए। खैर, मोदी जी को संसद में तो जवाब मिल गया था, जिसके बाद वो अपनी बातों से ही पलट गए थे, मगर अब फिर एक बार वो परिवारवाद पर बोल रहे हैं और साथ ही फिल्मों का प्रमोशन भी कर रहे हैं। वैसे मोदी जी देश के प्रधानमंत्री ना होकर बाकी सब कुछ बन गए हैं। वो धर्म गुरु भी हैं, चौकीदार भी हैं, विश्व गुरु भी हैं, देशों में उनका डंका भी बज रहा है, छप्पन इंच का सीना भी है उनके पास और अब मूवी प्रमोटर भी बन गए हैं, फिल्मों का प्रमोशन कर रहे हैं और Article 370 के नाम पर वोट मांग रहे हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि लोकसभा चुनाव के लिए मोदी जी की भाषण कितनी अहमियत रखते हैं और इससे उन्हें कितना फायदा होगा। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।